इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ministry Of Railway की तरफ से वेरियस ब्रांचों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और Whatsapp Group को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका RITES लिमिटेड की तरफ से निकाला गया है। ये आपकी एक नवरत्न कंपनी है, Ministry Of Railway में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली है, आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपसे क्या मांगी गई है और कैसे आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट एसोसिएट के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी इकतीस पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, जिसमें यूआर के लिए सत्रह पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन, ओबीसी के लिए नौ और एससी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर दो पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर आपकी चालीस साल रखी गई है। एज का कट ऑफ यहाँ पर आपका एक दस दो हज़ार तेईस के हिसाब से लिया जाएगा। बात कर लेते हैं आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में और मिनिमम आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो अगर आपने बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में और आप जनरल या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं और बी बी टेक में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क हैं, अगर आप S C, S T, O B C या फिर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में आते हैं, बी बी टेक में आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और जो भी यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन है वो किसी भी ए आई सी टी या फिर you ji C approved university से होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है कि सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका इंटरव्यू के आधार पर रहेगा और जॉब बेसिकली यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी एक साल के लिए रहेगी, बाकी से आपकी परफॉर्मेंस और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आगे एक्सटेंड किया जाएगा। बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको लगभग बयालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है और इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आप लोगों से यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं मांगी गई है। अब बात कर लेते हैं आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं सत्ताईस अक्टूबर से। लास्ट डेट यहाँ पर आपकी तीस अक्टूबर रहेगी और इंटरव्यू यहाँ पर आपके तीस और इकतीस अक्टूबर को होने वाले हैं गुरुग्राम हरियाणा में। जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।